दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Sunrisers Hyderabad और Mumbai Indians के final playing 11 pitch report, players update, player matchups और Team Prediction और Fantasy Team के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम आपको डेली क्रिकेट न्यूज़, फैक्ट्स और अपडेट्स देने वाले हैं। और दोस्तों, क्या आपको हमारे चैनल की वीडियो पसंद आती है? अगर आती है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलना। आज का हमारा टारगेट है 5000 लाइक्स का, तो इसे पूरा जरूर कीजिएगा। SRH वर्सेस MI की मैच 18 अप्रैल को शाम 7:30 बजे राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में खेला जाने वाला है। अब बात करते हैं वेन्यू के बारे में। ए वेदर रिपोर्ट। हैदराबाद के वेदर की बात करें तो मैच के दिन टेम्परेचर 33 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। साथ ही 49% ह्यूमिडिटी होगी। 4.1 किलोमीटर पर आवर की गति हवा की हो सकती है और मैच के दौरान बारिश होने के कोई चांसेस नहीं है। बी डायमेंशंस, हैदराबाद के स्टेडियम में स्क्वायर बाउंड्री 66 मीटर की है और स्ट्रेट बाउंड्री 71 मीटर्स की है। C pitch report, Rajiv Gandhi international stadium की पिच बल्लेबाजी के लिए बहुत अच्छी होती है, लेकिन अच्छी गेंदबाजी की जाए तो यहाँ बॉलर्स को भी मदद मिलती है। स्टेडियम की पिच स्लो है और इस स्टेडियम पर गेंदबाजी करते समय स्पिनर एक इंपॉर्टेंट रोल निभाएंगे, क्योंकि बॉल पिच से ग्रिप होती है। जब बल्लेबाज बीच में कुछ समय बिताते हैं तो रन्स बनाना आसान हो जाता है। ipl 2023 में हम पहले ही इस स्टेडियम पर 200 प्लस का स्कोर देख चुके हैं, इसलिए SRH वर्सेज MI के मैच में फर्स्ट इनिंग का टोटल स्कोर आराम से 180 तक पहुंच सकता है। इस ग्राउंड का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ सत्तावन रन का है और सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 145 रन का है। हाईएस्ट टोटल की बात करें तो आरसीबी ने हैदराबाद के खिलाफ खेलते हुए 20 ओवर्स में 231 रन बनाए थे और लोएस्ट टोटल की बात करें तो दिल्ली ने हैदराबाद के खिलाफ खेलते हुए 80 रन बनाए थे। इस ग्राउंड में पहले बैटिंग करने वाली टीम 86 मैचों में 41% जीत दर्ज कर चुकी है और दूसरी बैटिंग करने वाली टीम 58% जीती है। साथ ही साथ इस ग्राउंड पर लास्ट 10 मैचेस में पेसर्स ने 64% विकेट्स लिए हैं और स्पिनर्स ने 36% विकेट्स लिए हैं। अब बात करते हैं प्लेइंग 11 और अपडेट्स के बारे में। हैदराबाद की बात करें तो अपने पिछले मैच में हैरी ब्रुक के शतक से Sunrisers Hyderabad की बल्लेबाजी काफी मजबूत हो गई थी। एसआरएच के कप्तान एडन मार्करम और हेनरिक क्लासन ने मिड ओवर्स में लास्ट के ओवरों में तेजी से स्कोर करके एसआरएच को हमेशा रन रेट से आगे रखा। भुवनेश्वर कुमार और मार्को जानसन पावर प्ले में अच्छी गेंदबाजी करते हैं और हैदराबाद के लिए सबसे बड़ा पॉजिटिव मयंक मार्कंडे की ipl में धमाकेदार वापसी है। अब बात करें हैदराबाद के प्लेइंग 11 की तो शायद ही टीम में कोई बदलाव होगा। अगर आपको इसकी अपडेट चाहिए होगी तो हमारे टेलीग्राम चैनल को तुरंत ज्वाइन कीजिए, जहां हम ipl के सभी लेटेस्ट अपडेट्स देते हैं। Mumbai Indians को कुछ बड़े रन्स बनाने के लिए अपने कप्तान रोहित शर्मा की जरूरत होगी, क्योंकि रोहित उनकी बल्लेबाजी को एक साथ जोड़े रखते हैं। दिल्ली के खिलाफ उनकी हाफ सेंचुरी से रोहित का कॉन्फिडेंस बड़ा होगा। ईशान किशन, तिलक वर्मा और कैमरून ग्रीन के बल्ले से रन आने से एमआई के लिए अपने ipl 2023 सीजन को अच्छा बनाने में बहुत हेल्प मिलेगी। पीयूष चावला, जेसन बेरेनड्रॉफ और रिले मेड्रिथ की अच्छी गेंदबाजी Mumbai Indians के लिए अच्छा साइन रहा है। अब बात करें मुंबई के प्लेइंग 11 की तो शायद ही टीम में कोई बदलाव होगा। दोस्तों, क्या आपने My11Circle App को ज्वाइन किया है? अगर नहीं किया तो फटाफट जाकर डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ज्वाइन कर लो, क्योंकि My11Circle पर बाकी ऐप से कम कंपटीशन है। बाकी जगह पर आप एक से डेढ़ करोड़ लोगों के साथ खेल रहे हो और माई इलेवन पे बस 20 लाख स्पॉट है और एंट्री फी भी 49 ही है। लेकिन यहां अगर आप कंपटीशन में सेकंड भी आते हो तो आप एक करोड़ रुपए जीत सकते हो और अगर आप यहां फर्स्ट आते हो तो आप एक करोड़ रुपयों के साथ साथ ब्रांड न्यू लग्जरियस ऑडी के मालिक भी बन जाते हो। है ना कमाल की बात। साथ ही साथ एक और कमाल की बात बता दूं कि हमारे दिए गए लिंक से अगर आप My11Circle ज्वाइन करते हो तो पंद्रह सौ रुपए का इंस्टेंट बोनस मिलता है। साथ ही साथ 20% रियल कैश आपके फर्स्ट deposit पे मिलता है। आपको MECNEW ये कोड यूज करना है। तो सभी व्यूअर्स से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो बस My11Circle पे ही खेलना और डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करिए। अब बात करेंगे दोनों टीम्स के प्लेइंग 11 के बारे में। पहले बात करते हैं SRH की। Number one Harry Brook, number two Mayank Agarwal, number three Rahul Tripathi, number four Aiden Markram, number five Abhishek Sharma, number six Heinrich Klaasen, number seven Marco Jansen, number eight Bhuvneshwar Kumar, number nine Mayank Markande, number ten Umran Malik, number eleven T Natarajan. अब बात करते हैं मुंबई की। नंबर एक Ishan Kishan, number two Rohit Sharma, number three Cameron Green, number four Tilak Varma, number five Surya Kumar Yadav, number six Tim David, number seven Arjun Tendulkar, number eight Hrithik Shokeen, number nine Piyush Chawla, number ten Duane Jansen, number eleven Riley Meredith. अब जल्दी से नजर डालते हैं दोनों टीम्स के इंपैक्ट प्लेयर्स पे। पहले बात करते हैं SRH की। नंबर एक Glenn Philip, number two Mayank Dagar, number three Abdul Samad, number four Vivrant Sharma, number five Washington Sundar. अब बात करते हैं मुंबई की। Number one Nehal Wadhera, number two Arshad Khan, number three Ramandeep Singh, number four Vishnu Vinod, number five Kumar Kartikeya. अगर मुंबई की पहले बैटिंग आती है तो सूर्य कुमार यादव प्लेइंग 11 में होंगे और मुंबई की पहले बॉलिंग आती है तो इंपैक्ट प्लेयर की लिस्ट में होंगे। यह प्रोबेबली प्लेइंग 11 है, इसमें कुछ भी बदलाव होते हैं तो आपको इसकी अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। हमारे चैनल की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को ज्वाइन कीजिए। अब बात करते हैं दोनों टीम्स के हेड टू हेड comparison के बारे में। तो हैदराबाद ने कुल नौ मुकाबले जीते हैं और मुंबई ने कुल नौ मुकाबले जीते हैं। अब बात करते हैं दोनों टीम्स के फॉर्म की, तो हैदराबाद ने लास्ट टेन मैचों में तीन मैचेस जीते हैं और मुंबई ने लास्ट टेन मैचों में छह मैचेस जीते हैं। अब बात करते हैं दोनों टीम्स के इस साल के लास्ट टू मैचेस के बारे में। बात करें हैदराबाद की तो कोलकाता में हुए केकेआर वर्सेस SRH के मैच में हैरी ब्रुक ने सेंचुरी लगाकर मैच विनिंग परफॉर्मेंस किया था। कोलकाता के खिलाफ ब्रुक ने 55 बॉल्स पर 100 रन किए थे और उनका स्ट्राइक रेट भी एक सौ इक्यासी का था। साथ ही मार्करम ने भी हाफ सेंचुरी लगाई थी और गेंदबाजी में मार्को जेंसन और मयंक मार्कंडे ने दो दो विकेट्स लिए थे। इससे पहले हुए SRH वर्सेस पीबीकेएस मुकाबले में हैदराबाद ने इस मैच को आसानी से जीता था। उस मैच में हैदराबाद के लिए राहुल त्रिपाठी ने हाफ सेंचुरी लगाई थी।
और मयंक मार्कंडे ने चार विकेट लिए थे। बात करें मुंबई के आखिरी दो मैचेस की तो मुंबई में हुए एमआई वर्सेस केकेआर के मुकाबले में ईशान किशन ने कोलकाता के खिलाफ हाफ सेंचुरी जड़ी थी। ईशान ने 25 बॉलों पर अंठावन रन की शानदार पारी खेली थी। मैच में ईशान ने पांच चौके और छह छक्के लगाए थे और बॉलिंग में बात करें तो ऋतिक शौकीन ने दो विकेट्स लिए थे और इससे पहले हुए डीसी वर्सेज एमआई के मुकाबले में रोहित शर्मा ने पैंसठ रन बनाए थे। साथ ही पीयूष चावला और बेहरेनडॉर्फ ने तीन विकेट लिए थे। अब देखते हैं दोनों टीम्स के इस साल के ipl परफॉर्मेंस की। हैदराबाद ने इस सीजन अब तक चार मैचेस खेले हैं, दो मैचेस जीते हैं और पॉइंट्स टेबल पर हैदराबाद नाइन्थ नंबर पर मौजूद है और इनका run rate minus point eight two two का है। अब बात अगर मुंबई की करें तो मुंबई ने इस सीजन में अब तक चार मैचेस खेले और दो मैचेस जीते हैं और पॉइंट्स टेबल पर मुंबई एट नंबर पर है और इनका run rate minus point three eight nine का है। अब बात करते हैं सभी प्लेयर्स के स्टैट्स के बारे में। Sunrisers Hyderabad Mayank Agarwal IPL 2023 matches four run sixty five, head to head innings fifteen run दो सौ छियानवे, वेन्यू इनिंग्स एट रन एक सौ इक्कीस। हैरी ब्रुक ipl 2023 मैचेस चार रन एक सौ उनतीस, head to head innings not available, venue innings match दो run छब्बीस। राहुल त्रिपाठी ipl 2023 matches four run एक सौ सत्रह, head to head matches nine run two hundred twenty, venue innings matches six run ninety five. Aiden Markram IPL 2023 matches three run eighty seven, head to head matches matches two run forty four, venue innings one run thirty seven. Abhishek Sharma IPL 2023 matches two run thirty two, head to head matches six run seventy one, venue matches three run seven. Heinrich Klaasen IPL 2023 matches two run sixteen, head to head innings not available, venue innings not available. Marco Jansen IPL 2023 matches two wickets four, head to head innings not available, venue matches one wickets two. Bhuvneshwar Kumar T Natarajan IPL 2023 matches चार wicket तीन, head to head innings not available, venue matches two wickets two. Mayank Markande IPL 2023 matches two wickets six, head to head innings not available, venue matches two run six wickets eight. Umran Malik IPL 2023 matches four wickets five, head to head matches two wickets four, venue matches two wickets three. Mumbai Indians Rohit Sharma IPL 2023 matches four run एक सौ सात, head to head matches nineteen run three hundred twenty five, venue matches sixteen run four hundred sixty six. Ishan Kishan IPL 2023 matches four run one thirty one, head to head matches nine run two hundred ninety, venue matches three run forty nine. Cameron Green IPL 2023 matches four run thirty five, head to head not available, venue matches one run twelve. Surya Kumar Yadav IPL 2023 matches four run fifty nine, head to head matches seventy run three hundred, Venue matches 5 run 50। Tim David IPL 2023 matches 4 run 72, head to head matches 1 run 46, venue innings not available. Tilak Varma IPL 2023 matches 4 run 177, head to head matches 1 run 8, venue innings not available, run not available. Arjun Tendulkar IPL 2023 matches 1 wickets 0, head to head innings not available, venue not available. Hrithik Shokeen IPL 2023 matches 4 wickets 3, head to head innings not available, venue innings not available. Piyush Chawla IPL 2023 matches 4 wickets 5, head to head matches 15 wickets 10, venue innings not available, wickets not available. Don Jansen IPL 2023 head to head innings not available, venue innings not available. Riley Meredith IPL 2023 matches 2 wickets 3, head to head matches 1 wicket 1, venue innings not available. अब बात करते हैं प्लेयर मैचअप्स के बारे में। मयंक अग्रवाल वर्सेस पीयूष चावला, बॉल 13, रन 19, विकेट्स 2। मयंक का रिकॉर्ड चावला के सामने काफी खराब है। अब तक चावला ने मयंक को बहुत बार परेशान किया है। Rahul Tripathi versus Piyush Chawla, ball 5, run 6, wicket 1। Tripathi का स्ट्राइक रेट चावला के सामने 110 का और चावला ने त्रिपाठी को एक बार आउट भी किया है। Rohit Sharma versus Washington Sundar, ball 11, run 8, wickets 2। Rohit Sharma का स्ट्राइक रेट सुंदर के खिलाफ 100 से भी कम है और अब तक सुंदर ने रोहित को दो बार आउट किया है। अब बात करते हैं टीम्स के की प्लेयर्स के बारे में। बैटिंग में सबसे पहले बात करते हैं हैदराबाद की, तो हैरी ब्रुक, राहुल त्रिपाठी और एडम मार्कम ये की बैटर साबित हो सकते हैं। अगर बात हैरी ब्रुक की करें तो ब्रुक बल्ले से शानदार फॉर्म में है। उनके लास्ट मैच में कोलकाता के खिलाफ सेंचुरी आई थी। और राहुल त्रिपाठी की बात करें तो अब तक इस ipl में 117 रन बनाए हैं, एक हाफ सेंचुरी भी बनाई है। एडम मार्कम बल्ले से शानदार फॉर्म में, उनका बैटिंग एवरेज ipl में इकतालीस का और स्ट्राइक रेट 140 का है। लास्ट मैच में मार्कम ने कोलकाता के खिलाफ ताबड़तोड़ हाफ सेंचुरी मारी थी जिसमें 5 छक्के शामिल थे और आज के मैच में भी मार्कम से बड़े स्कोर की उम्मीद होगी। अब बात मुंबई की करें तो सूर्य कुमार यादव और रोहित शर्मा ये की प्लेयर्स साबित हो सकते हैं। सूर्य कुमार यादव ने इस सीजन में अब तक कोई बड़ा स्कोर नहीं किया, लेकिन लास्ट मैच में उन्होंने केकेआर के खिलाफ 43 रन की अच्छी पारी खेली थी और उनका रिकॉर्ड हैदराबाद के खिलाफ काफ़ी अच्छा है। अब बात रोहित शर्मा की करें तो उनको इस सीजन में अच्छे स्टार्ट्स मिले हैं, लेकिन वो स्टार्ट को बड़े स्कोर में बस एक बार ही कन्वर्ट कर पाए हैं, जिसमें उन्होंने दिल्ली के खिलाफ पैंसठ रन की मैच विनिंग पारी खेली थी। बॉलिंग में बात करें तो हैदराबाद के लिए मयंक मार्कंडे, मार्को जेंसन ये की बॉलर्स साबित होंगे। अब बात करें मार्कंडे की तो पिछले दो मैचेस में मार्कंडे ने छह विकेट्स लिए हैं और मार्को जेंसन ने अब तक इस ipl में अच्छी गेंदबाजी की है और अब तक ipl में मार्को जेंसन हैदराबाद के टॉप बॉलर हैं। मुंबई की तरफ से पीयूष चावला, कैमरन ग्रीन ये दोनों की बॉलर्स बन सकते हैं। चावला ने अब तक इस ipl में पांच विकेट्स लिए हैं और उनका इकोनॉमी रेट छह दशमलव दो पांच का है। बात करें कैमरन ग्रीन की तो अब तक इस ipl में ग्रीन को ज्यादा विकेट्स नहीं मिले हैं, लेकिन ग्रीन एक विकेट टेकर हैं। अब बात करते हैं Fantasy Team के बारे में। दोस्तों विकेट कीपर की बात करें तो ईशान किशन सेफ चॉइस होंगे। अब ipl में ईशान किशन ने 131 रन बनाए हैं और ipl मैच विनर हैं और इस मैच में एक बड़ी पारी खेल सकते हैं और इस ipl में अब तक ईशान ने 201 फैंटेसी पॉइंट्स कमाए हैं। बी बैट्समैन बैटिंग की बात करें तो सूर्य कुमार यादव, हैरी ब्रुक, राहुल त्रिपाठी और तिलक वर्मा ये सेफ चॉइस होंगे। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो हैदराबाद के खिलाफ सूर्य कुमार यादव ने अब तक 300 रन किए हैं और उनका एवरेज 70 का है। राहुल त्रिपाठी की बात करें तो अब तक हैदराबाद के लिए टॉप ऑर्डर में काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और ब्रुक अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। लास्ट मैच में केकेआर के खिलाफ लगाए हुए शानदार सेंचुरी से ब्रुक का कॉन्फिडेंस काफी बड़ा होगा। अब बात करें तिलक वर्मा की तो अब तक इस साल वर्मा ने चार मैचेस में एक हाफ सेंचुरी लगाई है और दो सौ अड़सठ फैंटेसी पॉइंट्स कमाए हैं। सी ऑलराउंडर, अब बात ऑलराउंडर की करें तो एडम मार्कम और कैमरन ग्रीन ये सेफ चॉइस हो सकते हैं। मार्कम ने इस साल अभी तक एक सौ पैंसठ फैंटेसी पॉइंट कमाए हैं। अब तक ग्रीन की बात करें तो ग्रीन को अब तक बैटिंग में ज्यादा मौके नहीं मिले हैं, लेकिन ग्रीन का फॉर्म काफी अच्छा चल रहा है। अब तक ग्रीन ने इस साल ipl में एक सौ चौदह फैंटेसी पॉइंट्स कमाए हैं। डी बॉलर बॉलिंग में बात करें तो मयंक मार्कंडे, भुवनेश्वर कुमार और पीयूष चावला ये सेफ चॉइस होंगे, क्योंकि हैदराबाद की पिच पर मार्कंडे की बात करें तो अब तक आठ विकेट्स लिए हैं और काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी किया है। इस मैच में भुवनेश्वर कुमार न्यू बॉल से विकेट्स ले सकते हैं। अब बात करें चावला की तो मुंबई के लिए चावला ने इस साल सबसे अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। ई कैप्टन वाइस कैप्टन, दोस्तों कैप्टन की बात करें तो सूर्य कुमार यादव और हैरी ब्रुक एक सेफ चॉइस होंगे, लेकिन इनके लिए आपको कुछ बैकअप्स रखने होंगे और हमारी फाइनल टीम देखने के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। अब बात वाइस कैप्टन की करें तो तिलक वर्मा एक सेफ चॉइस होंगे। तिलक वर्मा इस पिच को अच्छे से जानते हैं क्योंकि वो हैदराबाद के लिए डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हैं और तिलक का ये होम ग्राउंड है। अब बात करते हैं मैच विनर के बारे में। हैदराबाद के जीतने के परसेंटेज 42% है, मुंबई के जीतने के परसेंटेज 58% है, लेकिन पिछले कुछ records और हालिया फॉर्म में देखा जाए तो हमारे हिसाब से हैदराबाद इस मैच को आसानी से जीत जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी, हैदराबाद या मुंबई, हमें कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों आपको ये बताना चाहेंगे कि इस वीडियो की Fantasy Team हमने दोनों टीम्स के प्लेयर्स के लास्ट मैचेस के परफॉर्मेंस, उनके रिकॉर्ड और उनके स्ट्रेंथ और वीकनेस पर बनाई है और ये हमारी फाइनल Fantasy Team नहीं होती। हमारी फाइनल Fantasy Team आपको टॉस के बाद हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। डेली ऐसे रिपोर्ट्स देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी दबा लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। शुक्रिया। दोस्तों अगर आप लोगों ने My11 ऐप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है, उसे ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन करिए। कम कंपटीशन है, एक बार ट्राई करके देखो, आपको बहुत शानदार लगेगा। और एक सबसे जरूरी बात, इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है, जिम्मेदारी से खेलें।